नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम SOLUTION में। SOLUTION में हर दिन हम आपको देते हैं आपकी समस्याओं का SOLUTION. जो भी आपको समस्याएँ होती है, हम हर दिन एक टॉपिक लेते हैं जिस पर आप अपनी समस्याएँ हमसे पूछते हैं, हमें बताते हैं और उस हिसाब से हम आपको देते हैं SOLUTION. आज SOLUTION में हम बात करने वाले हैं एनवायरनमेंट और वास्तुशास्त्र के बारे में। इसी के लिए हमारे साथ सभी बातों की जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है S M हुसैन sir. S M साहब आर्किटेक्टर है और ये शेल्टर में, अ, इन शेल्टर हाउस में आप, अ, काम करते हैं। शेल्टर हाउस आप ही का है। अ, सर, सबसे पहले तो आप हमारे दर्शकों को बताइए कि वास्तुशास्त्र क्या होता है और अपने घर, मंदिर या कोई भी भवन का निर्माण वास्तु के अनुसार क्यों करना चाहिए, इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए।
आर्किटेक्चर में वास्तु जो है वो माइथोलॉजी है और माइथोलॉजी के हिसाब से हमें जो है वो डायरेक्शंस दिए हुए हैं कि इस इस डायरेक्शंस में हमें ये ये चीज़ें करना है, जो कि हर डायरेक्शन का मतलब होता है, उसका पर्पज़ होता है, उसके हिसाब से फिर हम लोग डिज़ाइन करते हैं। समझ लीजिए कि किचन है तो किचन आपका जो है वो साउथ ईस्ट में हो तो हम लोग जब प्लानिंग करेंगे तो उसको साउथ ईस्ट में किचन को रख के प्लानिंग करेंगे। हमें बताया गया वास्तु ने कि एंट्रेंस जो है वो बेस्ट होगा, वो ईशान कोण में होगा, तो हम पता चला कि नॉर्थ ईस्ट में एंट्रेंस रख के कोशिश करते हैं। फिर आ, मतलब जो लोगों की रिक्वायरमेंट होती है उसको वास्तु के हिसाब से प्लान आउट करते हैं।
जी। जी। जी सर, जैसे आपने अभी बताया कि वास्तु का जो है, अ, सब दिशाओं के और सब चीज़ों के ऊपर निर्भर करता है। अ, एक चीज़ हम आपसे और जानना चाहेंगे हुसैन साहब कि, अ, जैसे आजकल एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचाई जा रही है, कहीं ना कहीं जितना हम चीज़ें बिल्डिंग्स बना रहे हैं, जितना हम नया नया मटेरियल्स, अ, जितनी नई बिल्डिंग्स खड़ी कर रहे हैं, निर्माण कर रहे हैं भवनों का, उससे कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट पे बहुत असर पड़ रहा है। तो एनवायरनमेंट को कैसे प्रॉपर बनाया जा, जा सके, अ, मतलब एनवायरनमेंट को कैसे हम, अ, तरीके से रख सके, क्योंकि प्लांटेशन जितना आप आजकल लोग कर नहीं रहे हैं, लोग जंगलों की कटाई कर रहे हैं सड़कों के लिए और, अ, नए नए भवन निर्माण के लिए, तो इसको दोनों को कैसे मैनेज करें? ये
ग्रेट क्वेश्चन, ग्रेट क्वेश्चन। आपने बताया जैसे हमारे यहाँ जो जब हम डिज़ाइन करते हैं तो लोग डिज़ाइन के लिए आते हैं और प्लानिंग करवाते हैं, वहाँ पर एक दो पेड़ होते हैं उसको भी काटने की बात करते हैं, जबकि हमारा पूरा नज़रिया ये रहता है कि हम उन पेड़ को बचा के हुए प्लानिंग करते हैं और जब मकान बन जाता है तो उसमें और उनको लैंडस्केप डिज़ाइन देते हैं, उनको प्लांटेशन का प्लान देते हैं कि आपको इतने तरह के इतने इतने पेड़ लगाना है।
जी। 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 अ, जी हुसैन जी, मैं आपको एक मिनट यहाँ रोकना चाहूँगी, हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गई है, श्रुति। अ, जी श्रुति, क्या सवाल है आपका, क्या जानना चाहती है आप?
श्रुति, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? अ, शायद हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है, तो जैसे हम बात कर रहे
तो जो मैं बता रहा था मैडम कि अभी कुछ दिन पहले मोहम्मद रफ़ी साहब की बहू हमारे घर पे आई और वो इंग्लैंड में हैं और इंग्लैंड के एनवायरनमेंट की बात कर रही थी कि वहाँ पर जब कोई भी प्लानिंग के लिए जाता है तो सबसे पहले उसको परमिशन लेना पड़ती है और परमिशन से पहले उसको प्लांटेशन प्लान मिलता है और उसमें ये शो करा जाता है कि आपको इतने तरह के इतने पेड़, इतने तरह के इतने पेड़, इतने तरह के इतने पेड़ उगाना है।
जी। हम्म। जी।
वो पेड़ जब उग जाते हैं, उनका ग्रोन सर्टिफिकेट मिल जाता है आपको, उसके बाद आपको बिल्डिंग परमिशन मिलती है।
हम्म।
और यहाँ पर एक दो पेड़ होते हैं, उसको भी काटने की बात करते हैं।
जी।
अभी आप देखिए कि एम एल एज क्वार्टर्स बनाने के लिए, एम एल एज बंगलोज बनाने के लिए कितने सारे पेड़ों को काटने की बात हो रही है, जबकि एग्जिस्टिंग जो एम एल ए क्वार्टर्स हैं वहाँ पर इतनी जगह है कि उसमें एक्सटेंशन किया जा सकता है और कोई भी पेड़ों को काटने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म। जी। अ, सर एक चीज़ और हम आपसे जानना चाह रहे थे, जैसे वास्तुशास्त्र में दिशाओं का बहुत महत्व होता है, तो ये दिशाओं का महत्व क्यों होता है और इसके अ, अकॉर्डिंग ही हम जब घर में कोई भी चीज़ का निर्माण करते हैं, जैसे मंदिर का हो या टॉयलेट का निर्माण करना हो या किचन का निर्माण करना हो, तो हम वो वास्तुशास्त्र की दिशा के अकॉर्डिंग ही अ, हम घर में अपने निर्मित करवाते हैं। इसके पीछे क्या कारण है, ये आप हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, जैसे कि पूजा रूम है,
सर मैं आपको एक मिनट रोकना चाहूँगी। श्रुति हमारे साथ एक हमारी दर्शक है, वो जुड़ गई है। जी श्रुति, क्या सवाल है आपका?
सर अ, मेरा सवाल आपसे ये है कि कई बार जब हम मकान बनवा लेते हैं और उसके बाद फिर हमें पता चलता है कि घर की वास्तु स्थिति ठीक नहीं है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स फिर फैमिली को फेस करनी पड़ती है। तो कैसे आप पता कर सकते हैं कि आपके घर का वास्तु एरिया ठीक है या नहीं, या फिर आपने जिसे मकान बनाने को दिया है, जिस आर्किटेक्चर के हाथ में आपका घर है, वो सेफ हाथों में है?
उसमें आप वास्तु कंसल्टेंट से हेल्प ले सकती हैं। वास्तु कंसल्टेंट भी होते हैं अलग से और आर्किटेक्ट भी वास्तु कंसल्टेंट होते हैं और उनसे आप गाइड लेके और आपके जो एग्जिस्टिंग मकान है उसमें भी जो वास्तु दोष हैं उनको आप ख़त्म कर सकती हैं। उसके लिए आपको वास्तु कंसल्टेंट के पास जाना पड़ेगा।
जी अ, श्रुति, आप उम्मीद है कि आपको हमारे अ, स-, सवाल का जो जवाब था आपके वो मिल गया होगा हमारे चैनल के माध्यम से। शुक्रिया श्रुति हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो सर जैसे हम बात कर रहे थे अभी हुसैन जी की आर्किटेक्ट के लिए आपको अ, जो आप नए भवन निर्माण कर रहे हैं, आपको पर्यावरण को संरक्षण में भी ध्यान में रखते हुए करना चाहिए। अ, हम बात करते हैं तो भोपाल के एनवायरनमेंट में भी आजकल बहुत चेंजेस आए हैं। जैसे अभी आप बता रहे थे कि विधायकों के घर बनाने के लिए और सारे भवन निर्माण के लिए अ, यहाँ से भी प्लांटेशन को कहीं ना कहीं ख़त्म किया जा रहा है।
जी जी बहुत।
तो अ, सर आपका क्या मानना है कि भोपाल का एनवायरनमेंट इस समय कैसा है? क्योंकि अभी हम भोपाल में हैं, तो जैसे हर तरीके से हम बात कर रहे थे कि भोपाल का एनवायरनमेंट और पूरे एमपी सीजी का जो एनवायरनमेंट है वो कैसा है?
आपने ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा है। भोपाल का एनवायरनमेंट हमारा दुनिया के अच्छे एनवायरनमेंट में से एक था।
जी।
Initially Bhopal was garden city of India.
Hmm.
Bhopal का अगर आप फ्लैग देखें तो उसमें बारह फ्लावर्स बने हुए हैं। बारह फ्लावर्स भोपाल के बारह ग्रेटेस्ट गार्डन्स को रिप्रेजेंट करते हैं। उनकी एक एक की पाँच पाँच पंखड़ियाँ हैं। पाँच पाँच पंखड़ियाँ जो है भोपाल की साठ बगियों को रिप्रेजेंट करती हैं। वो भी बड़ी बड़ी थीं, मतलब उनका भी बीस बीस एकड़ से ज़्यादा एरिया होता था। इस तरह से 72 गार्डन्स का Bhopal was garden city of India. हमने उसको नहीं कहा और पता चला कि वो धीरे धीरे सिर्फ लेक सिटी रह गया। तो हमारे जो गार्डन्स थे वो धीरे धीरे ख़त्म हो गए। बहुत से गार्डन्स में फैक्ट्रीज बन गई, बहुत से गार्डन्स में कॉलोनीज़ बन गई और हमारे गार्डन ख़त्म हो गए। और आज भी जितने प्लांटेशन है उसको हम बचा नहीं पा रहे हैं। पुराने ओरिजिनल प्लांट्स को जो है हम लोग कंजर्व नहीं कर रहे हैं, प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं। बहुत सी जगह पे आ, मिट्टी बहने से ऊपर की सॉइल हट गई है और जब आंधी आती है, तूफ़ान आते हैं तो वो पेड़ गिर जाते हैं। तो पुराने पेड़ों को बचाने की भी ज़रूरत है, नए प्लांटेशन करने की भी ज़रूरत है।
हम्म। जी सर, जैसे आप बोल रहे थे अभी कि नए प्लांटेशन करने की बहुत ज़रूरत है, तो आर्किटेक्ट और पर्यावरण का आपस में क्या संबंध है? एनवायरनमेंट का और आर्किटेक्ट का आपस में क्या रिलेशन है, ये आप हमारे दर्शकों को बताइए।
आर्किटेक्ट रूल के हिसाब से प्लानिंग करता है।
हम्म।
आप देखिए कि जैसे मैं इंग्लैंड का एग्जांपल दे रहा था तो वहाँ पर कोई भी जो बंगलोस
हम्म। सर मैं आपको एक मिनट यहाँ रोकूँगी, हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गई है जानवी। जी जानवी, क्या सवाल है आपका, क्या जानना चाहती है आप?
अम, जी सर मैं ये जानना चाहती हूँ कि अपने घर अगर हमारे घर में नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हुई है जैसे वास्तुशास्त्र को लेके अगर कोई नेगेटिविटी ये चीज़ है तो हम प्लांटेशन से या पेड़ वगैरह ऐसा कौन सा लगाएँ जिससे हमारे अ, घर में पॉजिटिविटी ज़्यादा हो?
हम्म।
जी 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 जी। बिल्कुल आपके मतलब ये आ, सब अलग अलग डायरेक्शन होते हैं, अच्छे डायरेक्शन होते हैं, प्रकोप के डायरेक्शन होते हैं और प्लांटेशन से भी आप जो है आ, मतलब बहुत जैसे कि आपने देखा कि तुलसी का पौधा जो है बहुत अच्छा माना जाता है और हिंदू जो है पूजा करते हैं, मुसलमान में भी कुरान शरीफ में तुलसी के पौधे को रेहान कहा गया। तुख्म रेहान जो है वो जंगली तुलसी के पौधे का ही बीज है। इस हिसाब से राम तुलसी, श्याम तुलसी और जंगली तुलसी, तो ये जितने भी इस टाइप के पेड़ हैं अगर आप प्रॉपर जगह पे लगा के उसमें से पॉजिटिव एनर्जी जनरेट कर सकते हैं, प्रॉपर जगह पे प्लांटेशन करके आप गर्मी कम कर सकते हैं, प्लांटेशन प्रॉपर लगा के आप धूल कम कर सकते हैं, पॉल्यूशन से बच सकते हैं और साउंड पॉल्यूशन कम कर सकते हैं।
हम्म।
मतलब प्लांटेशन में बहुत कुछ है।
जी, तो आपको आपके सवाल का जवाब ज़रूर मिला होगा हमारे चैनल के माध्यम से। शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। सर, जैसे हम अभी बात कर रहे थे प्लांटेशन और आर्किटेक्ट का आपस में जो रिलेशन है उसके बारे में, तो आप हमारे दर्शकों को बताइए कि उन दोनों का आपस में क्या रिलेशन है।
जी जी, मतलब जैसा था था कि जो प्लांट्स हैं, हम लोग जनरली गवर्नमेंट के ऊपर छोड़ देते हैं कि प्लांटेशन, प्लांटेशन गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। हम एन जी ओज चिल्लाते रहते हैं, रोज़ पेपर में आता रहता है, हम उनके ऊपर जिम्मेदारी छोड़ देते हैं।
हम्म। जी।
ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमें कैसे प्लांटेशन करना है। उसके लिए मैं आपको बेस्ट मेथड बताता हूँ कि पता चला कि आपकी खुद इन्वायरमेंट को बचाने की जिम्मेदारी है। अभी रेनी सीज़न शुरू होने से पहले मैंने जो है फोर्टी थाउजेंड पेड़ लगाए। कैसे लगाए? बहुत ही आसान मेथड मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे समझ लीजिए कि मैंने जैसे ही रेनी सीज़न आने लगा, मैंने बीज लिए और बीज लेके जहाँ पर भी मैं बाहर जाता था जंगलों में वो बीज फेंकता जाता था।
हम्म।
और कुछ ऐसे बीज होते हैं जिनको कि अगर आप फेंकेंगे तो सेंट परसेंट पेड़ बनने के चांसेस हैं। एक आता है कैस्टर ऑयल, जिसको हम अरंडी कहते हैं। आपने एक किलो अरंडी लिया, उसके करीब आपके दस हज़ार बीज आपको मिले और वो आपने जंगल में फेंक दिया, तो समझ लीजिए कि फिफ्टी परसेंट आपके पेड़ जो हैं वो पेड़ बन जाएंगे, आपको इन्वायरमेंट अच्छा हो जाएगा, आपको दुआएं मिलेंगी। अब समझ लीजिए कि आज की तारीख में सीताफल आ रहा है, शरीफा आ रहा है, शरीफा आपने खाया, उसके बीज आपने अपने पास रख लिए, एक एवरेज शरीफे से तीस से चालीस बीज निकले, वो आपने जंगल में फेंक दिए, तो समझ लीजिए कि बारिश आएगी और उससे पेड़ बन जाएगा। और अगर कोई दूसरा पेड़ होता तो हो सकता है कि जानवर वो खा लेते, लेकिन शरीफे के पेड़ को कोई जानवर खाता नहीं है।
जी।
इसका मतलब ये कि उसके बढ़ने के चांसेस पूरे के पूरे हैं।
जी हुसैन जी, मैं आपको रोकूंगी यहाँ पर।
सिर्फ इतना सा एफर्ट करना है।
हमारे साथ एक और दर्शक जुड़ गए हैं, अंकित। जी अंकित, क्या सवाल है आपका?
जी मैडम, सर से मेरा सवाल है कि आजकल जैसे वास्तु को बहुत ज़्यादा देखा जाता है घर बनाने से पहले कि वास्तु ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए।
हम्म।
सर से जानना चाहता हूँ कि वास्तु के हिसाब से प्रायोरिटी किसको देनी चाहिए, किचन को या फिर बेडरूम को या फिर मंदिर को, इस टाइप से पूछना चाह रहा हूँ।
देखिए, वास्तु के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब जब आप वास्तु में कर रहे हैं तो आपको सभी चीज़ें वास्तु के हिसाब से रखना है। आप समझ लीजिए कि उसमें बहुत सारी चीज़ों में साइंस भी इन्वॉल्व होता है।
हम्म।
अब आपसे कहा गया है कि किचन आपको साउथ ईस्ट में रखना है। आप देखिए कि सबसे गर्म डायरेक्शन है साउथ। अगर आपने किचन को साउथ में रखा तो साउथ की गर्मी से आपके बैक्टीरिया किल हो रहे हैं, ईस्ट से आपको रोशनी आ रही है वो भी बैक्टीरिया किल हो रहे हैं, हवा भी आपको अच्छी मिल रही है। इस हिसाब से मतलब आप ईस्ट में आपने मंदिर रखा, नॉर्थ ईस्ट में मंदिर रखा, तो पता चला कि आप सूरज उगता हुआ आप देख रहे हैं, तो आप सोचिए आपको साइकोलॉजिकल भी कितना फ़ायदा हो रहा है।
हम्म, जी, तो शुक्रिया अंकित, आपको हमारे सवाल का जवाब, आपके सवाल का जवाब आप हमारे माध्यम से ज़रूर मिला होगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो सर, जैसे हम बात कर रहे थे अभी एनवायरनमेंट को लेकर, हम एक बात और जानना चाहेंगे, जैसे आर्किटेक्ट में हम हर चीज़ जो वास्तुशास्त्र के हिसाब से हम हर चीज़ को डिज़ाइन करवाते हैं, हाँ, अपना किचन हो चाहे बेडरूम हो चाहे घर की कोई भी लोकेशन हो, हम सारी वास्तु के हिसाब से डिसाइड करवाते हैं। एक चीज़ आप हमें और हमारे दर्शकों को और बताइए कि जो पौधे होते हैं, जो हम घर में प्लांटेशन करते हैं, उसको भी क्या दिशा के अकॉर्डिंग लगाना चाहिए, वास्तु के हिसाब से उनको भी अ, हमारे घर में कहीं ना कहीं एक जगह देनी चाहिए?
जी, जी, बिल्कुल। अगर आपने प्रॉपर डिज़ाइन के हिसाब से पेड़ लगाए तो उसमें आपके समझ लीजिए खुशबू वाले पेड़ आपने लगाए तो वो पूरे घर में आपके खुशबू रहेगी, और अगर वही आपने खुशबू वाला पेड़ गलत डायरेक्शन में लगा दिया तो वो खुशबू बाहर निकल गई।
जी। हम्म। जी।
फिर आपके पता चला कि जिस डायरेक्शन में धूप ज़्यादा आ रही है वहाँ पर आपने पेड़ लगाए तो उससे आप धूप को रिड्यूस कर सकते हैं।
जी। हम्म।
और आप देख रहे हैं कि साउथ वेस्ट से हवा चल रही है और उस डायरेक्शन में आपने पेड़ लगाए तो पता चला कि वहाँ से एयर छन के आपके घर में आ रही है तो वो ज़्यादा बेटर है।
हम्म। जी। अ, सर ये तो हम बात कर रहे थे प्लांटेशन के बारे में। अब हम आपसे जानना चाहेंगे, अ, कहा जाता है कि जो घर में अ, वो टॉयलेट्स होते हैं, वॉशरूम्स जो होते हैं, उनका दरवाज़ा वास्तु के हिसाब से हमेशा बंद रखना चाहिए, वरना हमारे घर में बरकत नहीं होती। कहते हैं लक्ष्मी जी हमारे घर में नहीं आती है। इसके पीछे क्या कारण है कि हमारे घर में लक्ष्मी नहीं आती है या हमेशा टॉयलेट के गेट को बंद रखना चाहिए?
देखिए, वास्तु के हिसाब से आप बात कर रही हैं तो टॉयलेट रूम में होना ही नहीं चाहिए, लेकिन आज की ज़रूरत है, हमारे अटैच टॉयलेट्स होते हैं तो कम से कम जब टॉयलेट अलाउड नहीं है तो हम उसको ज़्यादा से ज़्यादा बंद रखें।
हम्म।
तो एक तो आप साइकोलॉजिकल भी आप देखेंगे और फिज़िकली देखेंगे कि कहीं से बहुत सी बार ऐसे आपने देखा कि अभी रेनी सीज़न में सीट के अंदर से स्नैक निकला तो पता चला दरवाज़ा बंद है तो कम से कम वो कहीं कोई कीड़ा आ गया तो आपके अंदर एंटर नहीं हो रहा और स्मेल नहीं आ रही आपको और आपको नेगेटिव एनर्जी नहीं अप्रोच कर पा रही।
हम्म। जी। हम्म। एनर्जी जी। जी। अ, हमारे साथ यहाँ पर एक और दर्शक जुड़ गए हैं, अ, अंक, हमारे साथ एक और दर्शक जुड़ी हुई है यहाँ पर, अर्पिता। अर्पिता, क्या सवाल है आपका? अर्पिता, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? अ, लगता है हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है, हम फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। अ, तो सर जैसे हम बता रहे थे, अभी हम बात कर रहे थे टॉयलेट्स को लेकर, अ, हम लोग प्लांटेशन के बारे में भी बात किया। अब हम आपसे ये पूछेंगे, जैसे जूते चप्पल को लेकर कहा जाता है कि जूते चप्पल हमेशा बाहर रखना चाहिए, घर के बाहर रखना चाहिए, लेकिन आजकल इतना स्पेस नहीं होता, इतनी जगह नहीं होती है कि हम लोग घर के बाहर जूते चप्पल रखें या उसके लिए कोई अलग से स्टैंड वगैरह कैरी कर सके, तो हम लोग घर के अंदर ही रखते हैं। उससे भी क्या कोई नेगेटिविटी आती है? जो जूते चप्पल्स होते हैं हमारे फुटवेयर्स हम मोस्टली आजकल सब घर के अंदर ही रखते हैं, तो उससे क्या कोई नेगेटिविटी आती है या कोई दिक्कत होती है?
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। ये जूतों के साथ जो पार्टिकल्स होते हैं वो नेगेटिव एनर्जी लेके आते हैं और अगर आप साइंटिफिक कोई भी चीज़ के अगर आप वास्तु को मानते हैं, नहीं मानते हैं, लेकिन अगर आप उसको साइंटिफिक वे में देखें कि घर में कारपेट लगा हुआ है तो उस हाथ में तो बिल्कुल ही जूते अंदर ही नहीं आना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर आप जितनी बार जूते लेके आ रहे हैं और जब आप उसको माइक्रोस्कोप से चेक करेंगे तो आप देखेंगे उसमें फुल ऑफ बैक्टीरिया, मतलब उसमें तरह तरह के बैक्टीरिया मिलेंगे।
जी।
तो इसका मतलब ये कि वो बाहर रहें तो बेटर है। और जहाँ तक आप जगह की बात बता रहे हैं, कितनी भी कम जगह हो, अगर आप में प्लानिंग है, आप वो करना चाहते हैं तो उतनी कम जगह में आप वो क्रिएट कर लेते हैं।
हम्म। हम्म। जी। अ, एक और हम आपसे बात जानना चाहेंगे, जैसे बाथरूम बाथरूम कह रहे बेडरूम जो हम अ, होता है, बेडरूम में अ, अक्सर देखते हैं कि भगवान की तस्वीर या अल्लाह की जो तस्वीर होती है अ, उसको लगाने के लिए हम अ, मतलब वास्तु के हिसाब से उसे नहीं लगाया जाता है बेडरूम में। इसके पीछे क्या कारण है और क्या ऐसी वजह है कि बेडरूम में भगवान को स्थापित करने से मना किया जाता है, उनकी कोई तस्वीर लगाने से मना किया जाता है?
देखिए, तस्वीर जो है, जैसे हम लोग काबे की फ़ोटो भी लगाते हैं, उसमें लिमिटेशन ये है कि कोई भी ह्यूमन फिगर नहीं दिखना चाहिए।
जी।
काबे के आसपास बहुत सारे लोग भी तवाफ़ करते हुए दिखते हैं, लेकिन वो तस्वीरें इतनी छोटी होती हैं कि उनको हम रिकॉग्नाइज़ नहीं कर सकते, सिर्फ उतना ही अलाउड है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो मतलब ये कि उसको एक जो चीज़ है वो पॉजिटिव एनर्जी का एक बहुत बड़ा सोर्स है, हमें उससे पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है और हम उसको देख रहे हैं काबे को, जैसे मैंने एक इसके स्क्वायर।
जी। हुसैन जी, मैं आपको रोकना चाहूंगी, हमारे साथ यहाँ पर एक और दर्शक जुड़ गई है, अर्पिता। जी अर्पिता, क्या सवाल है आपका?
अ, मैं सर से ये पूछना चाहती हूँ कि हम जब प्लॉट खरीदते हैं तो उस वक्त भी कहा जाता है कि आपको वास्तु के हिसाब से प्लॉट लेना चाहिए। अगर वो ट्रायंगल शेप में ट्रायंगल को टच करता है तो वो भी ठीक नहीं होता है, ऐसा भी कहा जाता है। और प्लॉट खरीदते टाइम भी आपको दिशा का ध्यान रखना है। लेकिन कंस्ट्रक्शन जब हम कराते हैं तो हम अगर डबल स्टोरी या ट्रिपल स्टोरी जाते हैं तो हर जगह हम फेस नहीं ध्यान रख पाते हैं, तो उससे भी कोई फर्क पड़ता है? क्योंकि हम नीचे की स्टोरी का गेट अगर दूसरा रखते हैं और सेकंड स्टोरी का गेट अगर हम दूसरा रखते हैं, दूसरे ओर रखते हैं, तो इससे भी क्या वास्तु पर कोई इम्पैक्ट पड़ता है?
देखिए, वो आपने जो कहा उसकी आर्किटेक्ट की ज़िम्मेदारी है। जब आप प्लॉट भी लेने जा रहे हैं तो उसके लिए भी आर्किटेक्ट पहले जो है कॉलोनी की डिज़ाइन करता है और कॉलोनी के डिज़ाइन में भी उसकी कोशिश रहती है कि मैक्सिमम प्लॉट्स जो रहेंगे वो नॉर्थ साउथ ना होते हुए ईस्ट और वेस्ट रहेंगे। ज़्यादातर प्लॉट्स ईस्ट और वेस्ट रहेंगे, कम से कम आपको ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन तो मिले ही मिले। फिर उसके बाद कॉर्नर प्लॉट्स होते हैं, उसमें कुछ हो जाता है कि गौमुखी हैं या शेरमुखी हैं, तो उसमें जो है अगर आप आर्किटेक्ट के पास जाएंगे तो आर्किटेक्ट उसमें भी आपको वास्तु दोष निकाल के और आपको प्लानिंग करके दे देगा। फाइनली ये है कि मतलब आपको हर चीज़ में आर्किटेक्ट से राय लेना चाहिए, उससे डिज़ाइन कराना चाहिए और प्लॉट लेने से पहले भी आर्किटेक्ट के पास जाना चाहिए, उससे अप्रूव करवाना चाहिए।
उम्मीद है अर्पिता कि आपको हमारे ANAADI TV के माध्यम से आपके सवाल का जवाब ज़रूर मिला होगा। शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो एम एस हुसैन साहब यहाँ हमें बता रहे थे कि किस तरीके से आर्किटेक्ट और एनवायरनमेंट का एक दूसरे के साथ संबंध होता है। अ, शुक्रिया सर हमारे दर्शकों को और हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उन सभी को इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए। तो हमारे आज के खास कार्यक्रम SOLUTION में आज के लिए इतना ही। ANAADI TV पर आप और खबरों के लिए जुड़े रहिए। हमें आज के लिए दीजिए इजाज़त।